नमस्कार, InKhabar में आपका स्वागत। उत्तर प्रदेश स्थानीय निकाय चुनाव के परिणाम आने लगे हैं। अभी तक रुझान चल रहे थे, कई जगह पे डिक्लेयर हो गया है रिजल्ट और कई जगह पे अभी डिक्लेयर होना बाकी है। इन्हीं सीटों में से एक सीट खासी चर्चित है, वो है प्रतापगढ़ जिले की कुंडा नगर पंचायत सीट। यहाँ पे अध्यक्ष पद के लिए राजा भैया की पार्टी जनसत्ता दल से उषा त्रिपाठी चुनाव मैदान में है। वहीं समाजवादी पार्टी से अभी तक अध्यक्ष रही गुलशन यादव की पत्नी सीमा यादव है। यहाँ का रिजल्ट क्या है हर कोई जानना चाहता है, क्योंकि राजा भैया ने जो अपना जनसत्ता दल बनाया है उससे 3 कैंडिडेट इन्होंने उतारे थे। उसमें सबसे ज़्यादा जो वो जोर लगा रहे हैं या लगा रहे थे वो है कुंडा नगर पंचायत की सीट। पिछली बार जो अब सपा से खड़ी हैं सीमा यादव, वो राजा भैया के आशीर्वाद से जीती थी। इस बार समाजवादी पार्टी से वो खड़ी हैं और उधर राजा भैया के कैंडिडेट उषा त्रिपाठी हैं। बीच में खबरें कुछ इस तरीके की आई जैसे कि सीमा यादव ने राजा भैया के कैंडिडेट उषा त्रिपाठी को हरा दिया है, लेकिन हकीकत ये नहीं है। राज्य निर्वाचन आयोग की साइट पर जाएंगे तो अभी तक कुंडा का रिजल्ट डिक्लेयर नहीं किया गया है और जो खबरें सोर्सेज के हवाले से मिल रही है उसके मुताबिक राजा भैया की पार्टी जनसत्ता दल की कैंडिडेट उषा त्रिपाठी 2000 मतों से आगे चल रही हैं। चुनाव रिजल्ट आना अभी बाकी है। सोशल मीडिया पर इस ऐसी खबरों की और ऐसे पोस्ट की भरमार है जिसमें ये बताया जा रहा है कि राजा भैया के कैंडिडेट चुनाव हार गई हैं, लेकिन हकीकत में अभी वहाँ का रिजल्ट डिक्लेयर ही नहीं हुआ है और बताया ये जा रहा है कि उषा त्रिपाठी जनसत्ता दल की जो नगर पंचायत अध्यक्ष पद के लिए खड़ी हैं वो 2000 से अधिक मतों से आगे चल रही है। कोई 1800 भी कोट किया जा रहा है, 2000 और 2100 भी कोट किया जा रहा है कि इतने मतों से वो आगे है। रिजल्ट का इंतजार रहेगा क्योंकि कुंडा बहुत ही सेंसिटिव सीट है और राजा भैया की वजह से इस सीट को लेकर के ज़्यादा चर्चा होती है। जैसे ही इसको लेकर के अपडेट मिलेगा हम आपसे साझा करेंगे। रहिए ना बेखबर, देखते रहिए InKhabar. Thank you.